तत शिरियक काल जे अमीद करदा तुसी सारे वदिया अते ठीठा खुमोंगे अते तो आड़े अपने एक्जाम दी त्यारी वदिया जारी होएगी तो आई दिया सी इस क्लास दे विच इनवाइर्मेंट ना लेटर दो बड़े इंपोर्टेंट टॉपिक कवर करन जा रहे हैं जिनना दे विचो क्वेश्चन ओना पेपर दे विच तैह ही हुंदा गा जिमें के एक तुसी स्क्रीन ते देख सकते हो ग्रीन होस अफेक्ट अटे दूसरा आगया साड़ा ग्लोबल बार्मिंग तो कई बारता दो दो तिन तिन क्वेश्चन भी इनना दे विचो आज अंदे ने एक्जाम दे विच तो पहला दा मैं दास्तियां कि यह आज दा साड़ा अठारमा पार्ट है जी जो असी इविएस्टी थियोरी का रहे हैं वो दा अठारमा पार्ट हैगा इस तो पहला आसी 17 पार्ट कवर कर चुके हैं अते एक जो हैगा वो अपा इविएस्टी पैड़ागोजी दी भी क्लास लाज चुके हैं टोटल पांचक दे बिच कवर हो जूगी एक क्लास हो दी हो चुक है अगर तुसी वाले पार्ट नहीं देखे तो उपर आई बटन ते प्लेलिस्ट ता जाके लोग वीडियो स्था लेंक आ रहे हो ना वो तुसी देख सकते हूं इस तो लावा सीडीपी इंगलिश पैडागोजी यह भी साड़ा कम्प्लीट हो चुका जे तो इदा भ बड़ा बड़ा टॉपिक है जी इनवाइर्मेंट दा एंड इनवाइर्मेंट एक इदा दा टॉपिक है जी देविच वो क्वेश्चन बहुत आउंदेने पर पर आउंदेने अगर पेपर दे विच आउन लागी जानता सो चलो स्टार्ट कर दें ग्रीन हाउस अफेक्ट देवारे हरा ग्रै प्रवाब लास्ट क्लास देविच भी मैंदा थोड़ा जा जिकर तो आड़ेले कीता सीगा ता इत्थे अपनों डीप समझेंगे सब तो पहला देखो आली पिक्चर देखो जो इत्थे बनी हुई है आम तोरते थी नर्श्रियां देविच जिथे आगज शीट जेड़ी है गिया ट्रांस्पेरेंट जे में तुसी देख सकते हुँए थे ट्रांस्पेरेंट है बिल्कुल ट्रांस्पेरेंट दा मतलब आपा लाइट आले चैप्टर च पड़ेया के जीदे बिच दी आर पार देखा जा सके सूरी दी रोश्नी जीदे देखी हुगी सो इधा बेसिक जा मतलब की हुँदय यहनु घ्रीन हाउस भी कोकि अंदर देखो ग्रीन रही है सारा कुछ देखन देखें देविच घ्रीन ग्रीन लगदागा ता एनुन आसी नॉर्मली बौल दिने जी घ्रीन हाउस ठीक है याद रखियो देखो पेहला त ता ग्रीन होस ता एधा मकसद की हुँदा है इस ग्रीन होस मकसद स्पेशली सर्दियां दे विच लगाया जानदा तांके कुछ सब्जी यां ठीक है कुछ पॉद्धे दे ने जिन्हानु जादा टेंपरेचर चाहिदा हुदे बट सर्दियां दे दे विच आके आपनु पता है कि जो टेंपरेचर ऐची हो डाउन चला जान देगा ता उधे लिए जो सब्जी भी गहरा गी उन्हों एद्धा दे नेट दे बिच लगा के उते शीट पाके बंद कर देता जान दा ता उधे नान हुंदा किया कि जो सूरी दी रोशनी है ठीक है वो एक बार ता देखो पे ट्रांस्पेर अले शीट जड़ी है ता इदे विच दी अंदर दाखल हो जूगी टेंट दे एक बार ता जो सूरी दी रोशनी अंदर दाखल हो जूगी ता बात देविच की होगा कि कुछ जड़ी लाइट है हो ता ये पौद्दे भी अब्जार्ब कर लेंगे कुछ ता अर्थी भी अब्जार्ब कर लोगी ठीक है जी ते कुछ के जड़ी लाइट है ना वो ता अर्थी ना टकर आके बापस जाओगी बापस जाओगी बापस मुड़ूगी रफ्लेक्शन हुगा प्रवर्तन हुगा जिमें अपना लाइट आले चेप्टर दे विच पड़ इसी नीचे नूँ वो दे विच्छों 50% ता जड़ी पॉद्दे नी अब्जार्ब कर ली ठीक है 20% ता अर्थी नी कर ली हूँ जो बापस लाइट चाहा रही है ना तो दे विच्छ इन्ही इनर्जी बची नी ठीक है बहुत जदा उट जाह है नहीं हो दी तांगर क्यों कोई शीट भी नहीं पाया जड़ी क्रॉस कर सकते शीट देना टकरा के बापस फिर नीचे आओगी फिर नीचे आके फिर अर्थना कुछ पोर्शन टकरा के कुछ अब्जॉर्ब होके बापस उपर जाओगा मतलब एक जो हीट है ना वो ट्रैप हो जो ठीक है एसे दे बिच टेंपरेचर चाहिदा तांगर के उन्हादी ग्रोध वदिया होगी ठीक है जी फालब गेरा लगनेंगे उन्हादे फो एह हुंदेगा ग्रीन हाउस है यह अक्सर ही अपाले द्वाले लगया देख देया तो एही ग्रीन हाउस देना लेटड ही है साड़ा ग्रीन हाउस मैं तो अनुदासता जो ग्रीन हाउस एंफेक्ट हो रहे है जी एपूरी अर्थती हो रहे है पर वहां पूरी अर्थती पहर है हुंते आना देखो कि में ता सूरेतो चुछ किर्ना आ रही है थीक है सूरेतों कुछ in coming radiation में लिखिया कुछ किरना ठीक है थिमें लेख दिन न कुछ रेस कुछ किरना तर्ती वला रही है ने ठीक है तर्ती यह जी तो इथे भी यह ना प्रॉपर सर्कल बने हुए जिड़ा भी है तो एक ग्रीन हाउस जैसा ग्लाफ होगा जी दी गलप बाज करांगे तो इत्तों तक कि जी जिदो light आई ता था रतीन तकराई ठीक है तो फिर बापस भी जाऊगी है बापस ले अगर कोई light इत्ते टकरा रही है तक जैसे में आट लेजिया से ग्रीन हाउस ग्रीन हाउस चैसा maiden ठीक है मैं उपर लिख दिना उपर लिख भी होया महीं होगे ठीक है ग्रीन हाउस गैसे जो के थोड़ियां हवा तो पारियां हुं दियाने तो एगासा केड़ियां-केडियां इना जिक रग्गे भी है जिम्हें इक होगी जिसी-ओ-2-2 कारबन डायोकसाइड सारा ही बाहर कर दें गैस सीयोटू कार्बन डायोकसाइड फोर भी बढ़ियां हों दिया ने जो के जिमें मीथेन है जी सीएच फोर सो इनना सारा कुछ आप पागे लिखांगे डॉंट परी एथे मैं दो गैस तो नू दास्तियां सो इनना नू सुनके थोड़ा समझन दी ता उने ने एक गलाफ जा बनाया होया एदा सीयोटू गैस सोड़ी पारी भी हुन दिया ते ओधी कंसेंट्रेशन भी बहुत बढ़ रहिया दिनों दिन क्योंकि आप भी सारा ही बार कर दें है ठीक है होड कही तरीके ना लई पैदा हुन दिया सो इधी मात्रा भी दिनों नहीं जाओगी ठीक है ओही गलाफ देना टकरा के बापस फिर तर्तिती आ जोगी ठीक है फिर तर्तिती ना टकरा होगी फिर उपर जाओगी ठीक है फिर अग्गे नहीं नंग होगी इस गलाफ तों फिर फिर बापस आ जोगी तो यही सिस्ट्रम चलदा रहू देखो मीं के होगी मिथेन होगी ठीक है हुर भी गैसस आपता जिकर करांगे गे तेले सिंद्ध, ओजह हुगा कि जो लाइट है न बापस ता अर्थी ते टक्राएगा अपनी ता अर्थी दा जो टेम्प्रेचर है ठीक है नो बज्जगा अर्थ दा ओर्थ दा केलो जो तापमान है ची वो बाद जूगा ते कादेनाल बदूगा हो ग्रीन होस अफेक्ट देना तो जेड़ी चीज आहां होरी अपडाउन अपडाउन जो मैं तो नू समझाया एसे नूँ असी बोल देया जे ग्रीन होस अफेक्ट के कुछ गैसस हुन दिया ने जिनना अब्जार्ब होगा कुछ ने बापस जाना होंदागा तर्थी दे बहुत कुछ है जी पॉद्दे ने जीव है ठीक है ओ अब्जार्ब भी करनगे पर जेड़े आप पोर्चन बापस जाना होगा बापस फिर बाजुमंडल च नहीं जाओगा ओ द्वारा फिर उनना गैसा टक राके बापस आई जाओगा ठीक है फिर ए परसेस पूरे दा पूरा चलदा रहूँ जिमें मैं तो नुसम जाएगा तो जीदे नाल की होगा जो तर्थी दा टेंपरेचर है ताप माने बाज जूगा ते इसे नहीं आसी बोल दियां ग्रीन हाउस अफेक्ट ठीक है क्यो अगली स्लाइड वाल जी होन कुछ इंपॉर्टेंट चीजा नूट करांगे अपा जिमें ग्रीन होस अफेक्ट हरा ग्रैपर बाब टॉपिक हो ही लिखेगा इनननों काइंडली नोट कर लेओ बड़े राम नाल तो पहला जोसफ फोरियर जोसफ फूरियर ठीक है एक नाम ह है ठीक है बग्यानी दा जनली क्रेडिट बिद दा डिस्कवरी ऑफ दा ग्रीन होस अफेक्ट देखो इथे बेद अलाग गया जी दा अलाग यह लिखन बिले हो जानदा सो ए परसन नों तुसी याद रखना गा ठीक है जीदा नाम की एगा फोरियर जब इंगली पंजाबी होगा जी जोसफ फुरियर इस तो बाद उन्हों केडियां किदना ने जीडियां तरतीति आ जान दियाने अपा पहली गलासे बिच गल कीती सी पिछले पार्ट देविच स्टार में देविच के ओ जोन एक इदन ही पड़ता है जीड़ी अल्ट्रा बॉयले ट्रेयरों तरती तो रोक दिया ठीक है क्योंकि कुछ न कुछ करूगा उन्हों अगर अल्ट्रा बॉयले ट्रेय तरतीति आ जान तक की हो सक्देदा अंसर मैंनों तुसी कमेंट बॉक्स से भी दस होंगे तांके मैंनों भी पता चले कि तो उन्हों याद है पिछली क्लास चा नहीं हैगी तो ओढ़ंगे जी आई आरे इन्फ्रा रेड किरना ठीक है आए दा मतलब इन्फॉर इंफॉर्ड रेड अर दूजह आर दा मतलब रेड इन्फॉर्फे रेड रेज ठीक है आए लालो आई आरे जन्हों शॉर्ट फॉर्म दे विच बोल दिनने है ता एक इंद निया ने ठीक है, responsible है, वो तुसे याद रखना है, infrared ray, ठीक है, गर्मी लेगी, heat दे लेगी, इस तो बाद greenhouse gases, जेडियां सारी गर्मी बदा आरियांने, temperature बदा आरियांने, ठीक है, उकेडियांने, सबतो पहला carbon dioxide, इदा formula लेख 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 ल oxide, इदा formula मैं इदा लिख दिना जी, nitrous oxide दा formula हुंदे, N2O, फिर ozone, जीदी कहला आपा पिछली क्लास दे विछ भी कीती सी, इदा formula हुंदे भी greenhouse gas है, O3, उस्तो बाद CFC आ गया जी, एद भी मैं पिछली क्लास दे भी दस्हा सी, chloro, C for chloro, F for fluorocarbon, chloro, fluorocarbon, ठीक है, फिर water vapor, प पाणी दे बाशप लिख लेओ नाल यह बड़ा इंपोर्टेंट है इन्हों नोट कर लेओ सो एनिया चीजा ने जेडिया ग्रीन हॉस अफेक्ट करने गियां को कि देखो जे ग्रीन हॉस गैसेज ना हुझा तो ग्रीन हॉस अफेक्ट कितो हुगा ठीक है तागर कितो उन्हों पता होना चाहिए कि केडियां केडियां ग्रीन हॉस गैसेज ने कॉमन जे नाम में सारे थे लिखते पूरी थी पूरी स्लाइड बड़ी ही जादा इंपोर्टेंट है तो अडेले काइनली एनू नोट जुरूर कर लेओ सो हुझा ग्रीन हॉस अफेक्ट तो बाद आप चलांगे जी ग्लोबल बार्मिंग दे बल हां जी नेक्स्ट आप पढ़ांगे ग्लोबल बार्मिंग दे बारे सो बड़ा ही डिमांडिंग टॉपिक है ग्लोबल बार्मिंग भी सो हुझ तक आप आप आए पढ़े के कुछ गैसस हुन दिया ने जिनना नोग्रीन हॉस केंदे ने जो के तर्ती दा जो टेंपरेचर आ अँग्रीन हॉस एक चाहांगे ग्लोबल बार्मिंग के ने चौनगा ऐंगे अग लगी होई है आँ सूरज है मतलब ए फुटो की कहना चौन दिया तो नू कि जो तर्ती दा तापमान है जो तर्ती दा आसत तापमान है वो हर साल बाई साल की यह बाददा जा रहे तेसे नूँ असी बोल दिया है ग्लोबल बार मी सो आ ग्रेजुल ग्रेजुल दा मतलब हौली हौली अनक्रीज इन दा एवरेज टेंपरेचर आसत तापमान आफ आर्थ एट्मोस्फिर इस कॉल्ड ग्लोबल बार मी तर्ती दे वाजु मंडल दे जा कहलो तर्ती दे आसत तापमान विच हौली हौली होए जा हुंते बाद दे नूँ असी की बोल दिया है ठीक है अगले साल होड जादा होजे हौली हौली जो स्टड़ी है कह रही है के साल बाई साल हौली हौली तर्ती दा जो और आसत तापमान व बाददा ही जा रहे है तेसे नूँ असी बोल दियाँ ग्लोबल बार्मिंग अगर हुण में तो अनों question पुछा के global warming हुण दी का दे नाल है तो obvious जी कहला है जी global warming दा कारण की है green horse effect तो के green horse effect दे विच green horse gases सी गिया ठीक है जिन्या green horse gases बद्ध होन गिया उननी जो heat है जो किरना ने वो तर्ती दे उपर ही रहन गिया ठीक है तर्ती दा तापमान बद्ध जाओगा तो अगर तापमान बद्ध होगा तो साल भाई साल भी बद्ध जाओगा तो green horse effect ही global warming ले जम्मेवारा है याद रख्यो ठीक है बस एही दसना सी को कि दोने topic link ने कि global warming की दे करके हुण दी है जा के लो green horse effect करके जा के लो green horse guesses करके इदा तुसी बोल सकने हो बट global warming अपने आप चिक बड़ी टर्म है इदा मतलब एह है के हर साल भाई साल जो तर्ती दा average temperature है ओ अन्क्रीज हो रहे है हॉली हॉली तेनों असी बोलने है global warming हां जी नेक्स से सी पढ़ांगे effects of global warming सो global warming दे पर आव केड़े केड़े ने सो मैं तिन पिक्चर लें जाने जो के तो अनू लगपक सारा कुछ ही explain का रही है ने बड़े ते आनना देखो इना नू सब तो पहला पर आप देखो इदे विच के sea level will rise ठीक है जी मैं इथे देखो फोटो दे विच की हो रहे है एदर समुंदर है जी ठीक है आली सैड हैगा समुंदर इदर ता तुसी देखो समुंदर दे पाणी दे लेवल इनँ ऊपर आ गया टासे ससे देख सक हथे हूं कि गडिया चलती है पजया ने होगया कि शटका धर भी आ मतलब शचारल चला गया तो अगर टेंप्रेचर बड़ुगा न अगर टेंप्रेचर बदूगा ता जो शुमंदर है ठीक है स्पिर मुंदर दे पाणी दा पदर की होजेगा बाद जावेगा ठीक है पाणी दा पदर बाद जावेगा तुसी याद रखना देखो एदे विच कई कारणने और आपाहे नहीं ज्यादा साइंस अल डीप नहीं जामागे जिमें थर्मल एक्सपेंचन जिमें अगर टेंपर या marker change कर लेने हैं सेकंड की लिखे हैं मैं Glacier and ice at pole will melt देखो त्यार ना आ है गिया जी आइस है ना आ देखो आइस है थे तुसी की देख रहे हो कि जो आइस है ओ मैट हो रही है ओ पिगल के पाणी बन दी पही है ठीक है अगर temperature बदूगा अगर मैं कुछ इतनी लिख लो ता बहुत बदिया गाल है ग्लेशियर आते ठीक है त्रोबां पोल हुंदे जी त्रोब त्रोबां थे पई बर्फ जड़ी है त्रोबां थे पई बर्फ पिगल जावेगी ठीक है लाइन तुसी इतना लिख सक दियो पिगल जावेगी तो तेनी बड़े में अफेक्ट हुन देने वैसे दा बहुत हुन देने पर तेन बड़े में ने इस तो बात तीज्या देखो सम प्लांट्स एंड एनिमल बिल्ड आई देखो अगर temperature बाद जोगा जीजी में राज्यस्तान आड़े कुछ लाक्यां देव लो पॉद्दी आते जानबर ठीक है डाई दा मतलब मर जानगे अगर टेंप्रेचर जादा हुगा तो कई पॉद्दे होंगे कई एनिमल होंगे जो शायद इनना टेंप्रेचर ना सहार सकन ते उनना दी डेथ हो जोगे यह फोटो देख सकते हूं वैसे फोटो लईया लोगे जादा टेंप्रेचर बदन देनाल जादा गर्मी नाल खास करके में पहली दासके एठेट है राजसान साइड वैसे सारे किते नहीं है गाए ठीक है पर कुछ गलाकी है ने उदर ठीक है जितने थोड़ा जाएदा लग देख थोड़ा रेड लागा जैसन मेर राजसान दी शैदोद्धा दी नहीं हैगी कोगे मैं मैंनों भी पिछले दिनी जैपुर जाहन था कुछ समा पहला मौका मिले थे मैं देख्या कि जो आपा सोच देया जाए जो ज्यादा तर बुक से भी छुंदा गा ता उन्ना नहीं है गा होते ठीक है ठीक है डिवेल्प बुक ते नोट कर सकते हूं हां जी आज दापा फर्स्ट एमसी क्यू कर देयां सो एमसी क्यू है वाट टाइप अफ रेडियेशन इस टैप डाउन अर्थ सर्फिस वाइदा ग्रीन हॉस एफेक्ट अपनू बता के सूरेदिया किरन तर्थी ते ट्रैप हो जान दियाने पास रेज एक्स रेज आईयार रेज हना तक केड़ी जो किरन ने परकास्तियों गर्मी कर दिया हना तर्थी ते ट्रैप हों दिया स्पेशली तो किरन दा नाम है जी आईयार इंफ्रा रेड मैं दस्या सीगा बहुते बच्चे जूबी ला दिन देने याद रखे जूबी दस व करूगी मतलब काफी लॉजिकल पॉइंट ने जूबी दस वंद हैगा ओ जो उन देनाल अते ग्रीन हॉस एफेक्ट आलियां करेज दा जेड़ा स्वंद हैगा जी आई आर नाल इंफ्रा रेड रेज देनाल हां जी question number second which of the gas is not a greenhouse gas फिट लिखें विचो केडी gas greenhouse gas नहीं है देखो यह भी पर चाय होया पहली option ने मिथेन मिथेन दा फॉर्मूला CH4 बिल्कुल है गिया जी फिर नाइट्रस उक्साइड एदा फॉर्मूला एंट्वो में लिखाया सी एभी है गिया फिर कार्बन डाय ओक्साइड इता बड़ी में है जी human activities रहीं अपा सब तो बातते ही प्रद्वी करते हैं सो एभी है गिया सो केड़ी नहीं है कि नौट पाया केड़ी नहीं है कि हाइड्रोजन सो हाइड्रोजन इस नौट आ ग्रीन हाउस गैस सो आंसर किया एगा सेकेंड दा डी क्वेशन नौबर थर्ड है जी विच ओफ दा फॉलिंग इस नौट अन एफेक्ट अफ ग्लोबल बार्मिंग केंदा ग्लोबल बार्मिंग दा केड़ा पर बावन नहीं है पुछ यह त्यानना पड़े हो असमुंदर बिचले पाणी दा पदर उच्चा होवेगा बिल्कुल सही है जी गलेशियर टेतर उबांते बर्फ पिगलेगी बिल्कुल सही है देखो बोकुचो डीटवी चक लिया सम प्लांट्स एंड एनिमल बिल्ड डाई विकॉज आफ हीट यह भी बिल्कुल सही है कुछ पौद देते जांटर गर्मी नाल मर सक देने ठीक है सारे नहीं बट कुछ अगे समर बिल बी कूलर और बिंटर बिल बी बार्मर देखो की लिखेया कई ता गर्मिया जादा यह ज्यादा गर्म हो जाणगी है ठीक है सो गर्मी देखो टेंपरेचर बाद रहा ता गर्मी ठंडी होंदा तो कोई मतलब भी नहीं हैगा तांगर केड़ा अफेक्ट नहीं हैगा पुछ ऐसी ऑप्शन डील अफेक्ट नहीं हैगा सुदा राइट आंसर फॉर्ट इसनों से सी एफ सी लिख दिरने हैं सी एफ सी एफ सी एस फिर मिथेन फिर कार्बन डाय ओक्साइड फिर ओल अफ्टा दीज मतलब अप्रोकर सारे उन्हें इस क्वेश्चन दा आंसर मैंनों तुसी दस दोंगे क्योंके मैं तो नहीं दास चुका ग्लोबल बार्मिंग की द जरूर दस होगे हां जी कॉश्चन नंबर फिफ्ट सो एक वार जरूर देखो अगर तुसनों वीडियो वदिया लाकरी है कोई सिखन नों मिलदा पर पेपर देले भी वैसे भी तैनों लाइक जरूर कर देऊ जी चैनल सब्सक्राइब नहीं किता जरूर कर देऊ और इस फ् एंडिया नों शेयर करो क्योंकि कोई फीस नहीं जस प्री एजुकेशन परवाइड किती जा रही है बस तो अदे तो इक हमीद रहें थी हमेशा शेरिंग दी सो ग्रीन हॉस दे प्रवाव दी पशान सब तो पहला की ने किती दिखो जी होई क्वेशन आ गया कि ग्रीन हॉस फेक्ट दी सब्सक्राइब किने रेकुगनाइज किता ता पहुद पढ़े से जो सफ फोर इयर आपपढ़े देखो किती आ वैसे जीन खुश इदना लिख्या है फोर इयर देखो आप याजी ऑप्शन बी देविच तो इननने इदना लिखता लास्ट आड़ा देख लो स् कर दे पहें जो कि इनवायरमेंट ना लिटे लेड़ सकता एक दो क्लासे एक ता हो रहोंगी आओगी हो सकता दो क्लासा ओर और जी अन्वायरमेंट देना लेटर सो बड़े त्यान पूर्ब के सारे कोश्चन करने ने तुसीं आइप तो तो अश्यू आपभी तो झाल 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 झाल